हाथ की लकीरों से ज़िंदगी नहीं बनती, अज़म हमारा भी कुछ हिस्सा है ज़िंदगी बनाने में। यह मशहूर बात बताने वाले मिल्खा सिंह आज हमारे बीच नहीं रहे। तो दोस्तों, आज का मेरा वीडियो मिल्खा सिंह के बारे में है। मिल्खा सिंह का जन्म सन उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था। वह लयालपुर में रहते थे। उस दौरान पाकिस्तान और इंडिया के बीच में चल रहे दंगों की वजह से उन्हें वहाँ से भागना पड़ा और इन्हीं दंगों में उन्होंने अपने माता पिता को खो दिया। उनके पिता के मुँह से निकले आखिरी शब्द, भाग मिल्खा भाग, और वह अपना घर बार छोड़कर भागे। उन्होंने आर्मी ज्वाइन किया और आर्मी ने उनकी पूरी ज़िंदगी बदल दी। उन्नीस सौ इक्यावन में मिल्खा सिंह ने कोस केंद्री में भाग लिया, जिसमें 500 लोगों ने हिस्सा लिया था। और जब ये दौड़ खत्म हुई तो मिल्खा सिंह के आँखों में आँसू थे, क्योंकि चोटी की दस धारकों में से वो एक थे। मिल्खा जी ने दुनिया भर में 80 जितनी इंटरनेशनल रेसेस में भाग लिया है और 80 में से सत्तर उन्होंने जीती है। और यह सही बात है कि दुनिया में कोई भी ऐसा एथलीट पैदा नहीं हुआ जिन्होंने इतनी इंटरनेशनल रेसेस जीती हो। मिल्खा सिंह दौड़ती हुई ट्रेनों के साथ रेस लगाया करते थे और ट्रेन से भागते ये मिल्खा सिंह को ये नहीं पता था कि भागते भागते वो उड़ने लगेंगे और उन्हें The Flying Sikh का टाइटल मिल जाएगा। सन उन्नीस सौ अट्ठावन में मिल्खा सिंह ने एशियन गेम 200 और 400 मीटर की दौड़ में गोल्ड मेडल जीते और इसके बाद सन उन्नीस सौ अट्ठावन के कार्य Commonwealth गेम में 400 मीटर की दौड़ में गोल्ड मेडल जीता। सन उन्नीस सौ साठ में उन्हें पाकिस्तान से न्योता मिला, लेकिन वो वहाँ जाना नहीं चाहते थे और उस वक्त पंडित जवाहरलाल नेहरू ने उन्हें वहाँ जाने के लिए समझाया और वो पाकिस्तान गए। वहाँ उनका मुकाबला एशिया के सबसे बड़े प्रतियोगी अब्दुल खलीक के साथ था और यह दौड़ 400 मीटर की थी। लोगों को लगता था यह पतला दुबला लड़का अब्दुल खालिक से क्या मुकाबला करेगा, लेकिन दौड़ ने लोगों की ये बात को गलत साबित कर दिया। इस मुकाबले में मिल्खा जी ने अब्दुल खालिक को बुरी तरह से हराया। स्टेडियम में बैठी दस हज़ार बुरखा नर्सी औरतों ने बुरखा हटाया और देखा कि ये सरदार ने कमाल कर दिया। Pakistani general Ayub Khan victory stand पर आए और मिल्खा जी को कहा कि मिल्खा भागा नहीं है, बल्कि हवा से बातें करते हुए उड़ा है और वहीं से ये title the flying Sikh Milkha Singh के नाम से जुड़ गया। उन्नीस सौ साठ और चौसठ में ओलंपिक में मिल्खा सिंह ने भारत को रिप्रेजेंट किया और उनकी शुरुआत बहुत ही ज़बरदस्त रही, लेकिन एक बहुत ही छोटे मार्जिन की वजह से वह ओलंपिक में गोल्ड मेडल नहीं जीत पाए और उनकी इच्छा थी कि भारत के 100 से 150 करोड़ की आबादी में से कोई नौजवान जाए और उनके हाथ से छूटे इस मेडल को जीत कर लाए। और बहुत वर्षों के बाद अभिनव बिंद्रा ने ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीत कर दिखाया।
मिल्खा सिंह की ज़िंदगी पे एक बायोपिक भी बनी है, जिसका नाम है भाग मिल्खा भाग, जो 2013 में रिलीज़ हुई थी। मिल्खा सिंह चंडीगढ़ में अपनी फैमिली के साथ रहते थे। मिल्खा सिंह फिट रहने में मानते थे। उन्होंने फिट रहने के लिए हमें दो बातें बताई है। पहला कि कम खाना खाए और दूसरा यह कि रोज़ाना एक्सरसाइज करें। मिल्खा सिंह का विवाह निर्मल सिंह से हुआ था और उनका बेटा जीव मिल्खा सिंह जाना माना गोल्फर है और उनकी बेटी का नाम सोनिया है। तेरह जून 2021 को कोरोना की वजह से उनकी वाइफ का निधन हो चुका था। मिल्खा सिंह को भी कोरोना हुआ था और एक महीने से वह इस बीमारी से लड़ रहे थे। उनका रिपोर्ट भी नेगेटिव आ चुका था और उनकी तबीयत में भी सुधार था। लेकिन 18 जून 2021 को अब वो हमारे बीच में नहीं रहे और मेरा ये वीडियो उनके सम्मान के लिए है। मिल्खा सिंह इस दुनिया से चले गए, लेकिन पीछे ऐसी विरासत छोड़ गए जिस पे देश हमेशा नाज करेगा और उनकी जगह हमेशा हमारे दिल में बनी रहेगी।
है कि हाथ की लकीरों से जिंदगी नहीं बनती, अज़म हमारा भी कुछ हिस्सा है जिंदगी बनाने में। अज़म उर्दू का लफ्ज है, जिस आदमी के अंदर विल पावर है, जिस आदमी के अंदर हार्ड वर्क करने का मादा है, वो जमीन से उठ के आसमान को छू सकता है।